नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने लाल दूधी लेकर आया हूँ, वो भी बड़े प्रजाति का लाल दूधी। देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, लाल दूधी के पत्ते जो है लाल लाल दिखाई देते हैं हल्के से ऊपर और बीच बीच में हरे भी। और लाल दूधी के जो फूल है उस फूल के ऊपर देखिए लाल लाल दिखाई दे रहे हैं, इसीलिए दोस्तों इसे लाल दूधी कहा जाता है। दोस्तों इसे तोड़ने पर इस तरह से दूध निकलता है, ये देखिए। यह दूध भी बहुत उपयोगी है त्वचा रोग के लिए। दोस्तों शरीर में किसी भी प्रकार का त्वचा रोग है, लाल दूधी को पीस कर वहाँ त्वचा रोग पे लगा दीजिए, त्वचा रोग बिल्कुल ठीक हो जाएगा चार पाँच दिन के अंदर। दोस्तों इस बड़ी दूधी की प्रजाति में भी दो बड़ी दूधी होते हैं। एक बड़ी दूधी जो है बरसात के मौसम में उगता है और एक ये दूधी है जो गर्मी तपते हुए धूप में पैदा होता है, उगता है, इसलिए ये लाल होता है। सूरज की किरणें इस पे पड़ते हैं तो ये लाल हो जाता है। देख लीजिए, पहचान लीजिए। अब रह गया दोस्तों इसके फायदे के बारे में न जानने की वजह से हम इसे घास फूस समझकर नोच नाच कर फेंक देते हैं या फिर देखते हैं, पहचानते नहीं हैं, जानते नहीं हैं, इसलिए इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। दोस्तों बड़ी दूधी का तना कमज़ोर होता है, रोएदार होता है, पत्ते भी रोएदार ही होता है, हल्का हल्का रोआ दिखाई देता है। इसकी जड़ जो है काफ़ी गहराई तक नहीं होता है, ज़्यादा करके यह ज़मीन पे बिछकर ही होता है या फिर ज़मीन से पाँच छः इंच ऊपर होता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप इसे पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फ़ायदे के बारे में हम बात करते हैं कि यह हमारे शरीर के लिए कितना उपयोगी है, किन किन बीमारियों को यह ठीक कर सकता है। दोस्तों उड़ते हुए झड़ते हुए बालों को यह रोक सकता है। उपाय और विधि यह है, इस तरह से ताज़े ताज़े दूधी के सौ सौ दो सौ ग्राम पत्तों को लेकर पीसकर उसका रस निकाल लीजिए और दूधी के पत्तों के रस को कनेर के पत्तों के रस में मिलाकर बालों के जड़ में लगाना है। करीबन आप ऐसा उपाय एक महीना कीजिए, आपका बालों का झड़ना उड़ना, बालों का किसी भी तरीके का प्रॉब्लम होगा, डेंड्रफ होगा, कुछ भी प्रॉब्लम होगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। यहाँ तक कि अगर बाल उड़ रहे हैं तो बाल उगने लगेंगे। दोस्तों लाल दूधी के इतने ही फायदे नहीं हैं, बल्कि और भी फायदे हैं। अगर किसी स्त्री के स्तन में दूध नहीं उतरता है तो अगर इसका ताज़ा ताज़ा पत्तों का रस निकाल कर बीस एम एल पिया जाए तो दूध स्तनों में उतरने लगता है। दोस्तों, हज़ारों सालों से आयुर्वेद में इस दुद्धि को पौरुख वर्धक, शक्तिवर्धक, बलवर्धक, वीरवर्धक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। यह एक बहुत ही प्राचीन और नामचीन आयुर्वेदिक औषधि है। दोस्तों, देख लीजिए, पहचान लीजिए, ताकि आपको ज़रूरत में काम आए। दोस्तों, चेहरे के दाने फुंसी के लिए भी यह बहुत ही उपयोगी है। अगर किसी के चेहरे में दाना फुंसी है, पीपल्स है, तो उसमें भी इसे पीस कर पत्थर के सिल में इसका पेस्ट बनाकर चेहरे पर लेप करने से चेहरा साफ होता है और फोड़े फुंसी ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, अगर कोई इंसान, आदमी, पुरुष कमज़ोर है तो इसके पत्तों को सुखाकर चूरन बनाकर, यानी पाउडर बनाकर रख लीजिए और तीन ग्राम सुबह, तीन ग्राम शाम ठंडे पानी के साथ इसका पाउडर लीजिए। शरीर में बल बढ़ेगा, ताकत आएगा। दोस्तों, अगर किसी के घुटनों में दर्द है, घुटनों से खटखुट की आवाज़ आ रहा है, तो इस तरह से लाल दूधी को पीस कर, ताज़े ताज़े लाल दूधी को लेकर पीस कर और करीबन 200 ग्राम रेण के तेल में 20 ग्राम इसका चटनी डालकर उसे आग में पकाना है। और पकाते पकाते जब यह जलकर काला दिखने लगे तो उस तेल को उतार कर ठंडा करके आप रख लीजिए और आप अपने घुटनों के चारों तरफ गोल गोल मसाज कीजिए। तो दोस्तों, अगर रेण के तेल में इसे पकाकर तेल बनाया जाया बनाया जाए तो वह तेल बहुत जल्दी फायदा करता है घुटनों के दर्द पे। तो आओ दोस्तों, अब और थोड़ा आगे बढ़ें इसके फायदे की तरफ। दोस्तों, अगर कोई स्त्री है जिनको संतान नहीं हो रहा है, औलाद नहीं हो रहा है, तो उन लोगों के लिए भी यह काफ़ी फ़ायदेमंद है, उपयोगी है। करना क्या है वो भी विधि तरीका मैं आपको बता दे रहा हूँ। इस तरह से ताज़े ताज़े दूधी को लाकर सुखा लीजिए धूप में। सुखाने के बाद इसके पाउडर बना लीजिए। पाउडर बनाने के बाद मिश्री मिलाकर इसे रख लीजिए। सुबह शाम एक एक चम्मच दीजिए दूध और शहद के साथ। करीबन तीन महीना सेवन कराइए। उस स्त्री के अंदर जितना भी प्रॉब्लम होगा सभी प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। अगर पीरियड प्रॉब्लम है, मासिक महीना बराबर नहीं हो रहा है, तो मासिक महीना बराबर होने लगेगा।
अगर अंदरूनी जगह पे चर्बी चढ़ गया है, जिसके वजह से अंदर का जो थैली है वह फैलता नहीं है, जिसके वजह से कुछ ही महीने में गर्भपात हो जाता है, तो उनके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगर विटामिन ई की कमी की वजह से गर्भाशय की थैली पतली है, झिल्ली कमज़ोर है, जिसके वजह से लीकेज होता है, अंदर का वाटर फ्लो हो जाता है, पानी गिरने की वजह से एक दो तीन महीने का बच्चा बाहर निकल जाता है, ख़राब हो जाता है। तो ऐसे स्त्रियों के लिए यह रामबाण औषधि है दोस्तों। बस क्या करना है, इसे पीसकर पाउडर बनाकर शहद मिलाकर दूध के साथ सुबह शाम सेवन करना है, तीन महीने लगातार। दोस्तों, यह बहुत ही फ़ायदेमंद औषधि है, लेकिन अगर आपको जानकारी नहीं है तो आपके लिए समझो यह कुछ भी नहीं है। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि यह सिर्फ स्त्रियों के लिए ही फ़ायदेमंद है। जितना यह स्त्रियों के लिए फ़ायदेमंद है, उतना ही यह पुरुष के लिए भी फ़ायदेमंद है। अगर किसी पुरुष को अंदरूनी प्रॉब्लम है, शरीर के अंदर कोई इफेक्ट है, नसों में कमजोरी है या नसों का टेढ़ापन है, तो उसमें भी यह काफ़ी फ़ायदेमंद है। दोस्तों, पुरुष इसे दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला तरीका है, इसे पीस कर पाउडर बनाकर शहद के साथ मिलाकर सेवन करना है, सुबह शाम पाँच पाँच ग्राम, और ऊपर से 200 ग्राम दूध पीना है, तो यह धातु क्षीणता, धातु कमजोरी, आ, मतलब शारीरिक कमजोरी सभी प्रकार की यह दूर कर देगा। यहाँ तक कि कुछ दिन सेवन से स्तंभ शक्ति भी बढ़ेंगे। और हाँ दोस्तों, इसके फ़ायदे तो और भी हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई इंसान है जिसे हमेशा कुछ भी खाते ही पेट में दर्द होने लगता है, बार बार टॉयलेट पैखाना जाने का मन करता है, जाने के बाद पेट मरोड़ मारता है मगर पैखाना होता नहीं है, आँव गिरता है, दस्त गिरता है, तो ऐसे रोगी बहुत परेशान होते हैं, तो उन लोगों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। दोस्तों, बस 10 एम एल या 15-20 एम एल तक निकाल कर सुबह खाली पेट पी ले, तो जिनको पेट का प्रॉब्लम है वह प्रॉब्लम पेट का ठीक हो जाएगा। और दोस्तों, अगर मान लो ताज़े ताज़े नहीं मिल रहे हैं तो आप इसे सुखाकर पाउडर बना कर रख लीजिए और 10 ग्राम सुबह 10 ग्राम शाम को सादे पानी के साथ लीजिए, तो आपके पेटों के अंदर मजबूती आएगा, हाथ मजबूत होगा, आपका बीमारी ठीक हो जाएगा। हाँ दोस्तों, उस बीमारी का नाम अतिसार है, अतिसार का बीमारी है। और हाँ दोस्तों, अगर मान लो वक्त से पहले वक्त से पहले किसी का बाल पक रहा है, जैसे कि समय नहीं है फिर भी बाल पक रहा है, तो अब देखने में अच्छा नहीं लगता है, ख़राब लगता है, तो ऐसे लोगों के लिए भी यह बहुत फ़ायदेमंद है। करना क्या है, इसे जो है आप इसे आप खोपरे के तेल में पका लीजिए। करीबन 100 ग्राम तक पत्ती लीजिए, एक मुट्ठी पत्ती नाप कर ऐसे एक मुट्ठा लीजिए और उस एक मुट्ठे पत्ती को आप करीबन 200 या 250 ग्राम खोपरा के तेल में पका लीजिए और पकाने के बाद उस तेल से आप अपने तेल, अपने बाल का मसाज कीजिए। उस तेल से, खोपरे के तेल में इससे पकाकर तेल बना लीजिए। उस तेल को आप सर पर लगाइए, बालों पर लगाइए, आपका बाल का झड़ना तो जाएगा ही और पके हुए बाल जो हैं काले निकलने लगेंगे। तो देख लीजिए दोस्तों, पहचान लीजिए, बहुत चमत्कारी जड़ी बूटी है। तो दोस्तों, मैं अपना महत्वपूर्ण जानकारी अब यहीं समाप्त कर दे रहा हूँ। अगर मेरी जानकारी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, pahadi ayurvedic।